चलिए इसके पहले हमने जोकि इंसेर्ट पेन्यू के इंतरगत बुक मार्क और और हाइपर प्रेज्ट और जोकि क्रॉस प्रेश्ट देखा था आज हम आगे देखते हैं हेडर फूटर और पेज नमबर्स यह आपने हमारे इसके पहले के वीडियो नहीं देखे हैं तो क्रम अनुसारून है देखें जिससे इसके पहले का जितना भी डेटा है हमने अभी तक समझाए वो आपको सन में आ जाएगा उसके बाद इसे अपको समझेंगे तो जाद अच्छे से आपको आसानी से समझ में आएगा आज हम बात कर रहे हैं हैडर फूटर की बहुत इंपोर्टे हैं हैं और इनमें कोई सीबी स्टायलाँ आप हेडर की रूप में यूज कर सकते हैं और यहां पर यह देखिए पैटवरी वेकन्सी का जो नाम दे धिया गया वो आगया है तो हम चाहते हैं कि हमारा हेडर कोई भी हम हेडर यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं उधाण की तोर हम अपनी संसता का नाम यहां पर ले लेते हैं तो हम अपने institute college का नाम हम यहां पर या पनी company का नाम इसमें title में डाल सकते हैं उसके उन्तरगत कोई भी image बगएर भी यदि आपको insert करना है तो header के उन्तरगत image बगएर भी आप insert कर पाएंगे या कोई logo assign करना है तो वो भी आप इसमें insert कर पाएंगे इसके लिए insert में जाएं और उस image को आप select किजिए और insert कर दी कोई logo होगा तो वो ज्यादा बेटर रहेगा तो यह header footer में सबसे पड़ा फाइदा है कि एक page पर एक बार लगा देने के बाद by default वो सभी pages के लिए लागू होंगे जैसे भी हम एक page यहाँ पर insert करते हैं आप देखेंगे कि वहाँ पर यह देखिए यहाँ पर header footer लागू हो गये हैं तो पेट के अंत्रगत header footer के में आउशक्ताव लगती है अपने अटेटाइज या उसे संबंदित paragraph का title देने के लिए तो हम header कर सकते हैं तो header footer के लिए वही insert को click करेंगे यहाँ पर आपको header footer मिल जाएंगी यह सारे predefined header footers हैं जो भी आप लेना चाहते हैं जिस भी style में लेना चाहते हैं वह आप यहाँ पर define कर दीजिए यह देखिए logo वगरा भी इसमें दिया हुआ हुआ है इसमें date भी आप कोई assign करना चाहते हैं तो वोग कर सकते हैं औरétatल में कोई भी title दे सकते हैं इन का color भी आप formatting भी आप change कर सकते हैं colors text का color भी आप define कर सकते हैं और background color भी आप define कर सकते हैं wilderness भी कर सकते हैं तो यह सारी चीजिए आपको मिलेगी header footers के अंतरगत तो insert में header के अंत्रगत हम header पर जाएंगे और यहां पर यह predefined सारे headers हैं जो भी header आप लेना चाहते हैं उन्हें आप अपने document file में insert कर सकते हैं header की तरह ही footer भी है जो page के अंत में डाला जाता है तो उसे डालने के लिए हम footer को click करेंगे यहां पर भी predefined footers हैं जो भी आप footer लेना चाहते हैं footer के अंत्रगत header के अंत्रगत जहां पर हम title define करते हैं और वहीं पर footer के अंत्रगत page number signature या date इस प्रकार के footer दाल सकते हैं तो 2007 के अंत्रगत और इससे आगे के नए वर्जन के अंत्रगत header footer को अच्छ से define करके दिया गया है तो उसरा जब header footer आप define करते हैं तो उससे संबंदित tools यहां पर activate हो जाता है designing tools इससे कहते हैं जिसमे page number का format यहां पर आ रहा है तो page number आप कहां पर insert करना चाहते है header footer में वह आप यहां पर दाहित कर सकते हैं header footer का icon है ही इसमें date time आप यहां से insert कर सकते हैं different different format उसके date times के हैं क्युक पार्ट यहां पर है जिसके अंत्रगत link book वगेरा के कुछ predefined format है जो आप document file में ले सकते हैं यह सारे formats हैं जिने आप insert कर सकते हैं तो यह insert हो जाएंगे और उनमें कोई भी data define कर सकते हैं तो यह आता है जब आप insert से header footer को click करते हैं कोई भी header footer तो उसकी design window आ जाती है एना उसी में picture भी एक लिपार्ट भी है header पर जाना है तो go header और इसी प्रकार यादर पर आप है और footer पर आना है यहां पर जैसे आपने header define कर दिया है इसका footer में आना है तो यहां पर footer पर आ सकते हैं preview और next करके देख सकते हैं अगला क्या header डालना चाहते हैं different first page तो इससे पहले page में आप different कर सकते हैं different order even दोनों में अलग-अलग header footer डालना चाहते हैं तो फिर यहां पर आपको यह click करना होगा तो odd even जैसे आप book में देखते हैं कि एक page पर book का नाम लिखा होता है और दूसरे page पर paragraph यह chapter जो चल रहा हो तो chapter का नाम लिखा होता है तो वो यहीं से लागू होता है different order even यहां पर आप कोई भी अलग header define कर सकते हैं जो जो है कि even page पर अलग रहेगा और odd even odd पर page पर अलग रहेगा यह इस प्रकार से तो आप देखेंगे कि जो first page ही इसका header अलग है और यह different कर दिया सामने इसलिए first page different अलग आ रहा है और second page का header इसमें यहीं सुबह में आ रहा है जबकि इसके इंतरगत इसमें अगले page में जो ही की DCA PGDC आ रहा है यह देखें इसमें DCA PGDC है और इसमें पोच पोचेंगे तो शुबह में आ रहा है अगले इतने page insert करेंगे तो उन सभी में यही चीज लागू होगी जिसमें data by default यह देखें एक में शुबह में आ रहा है अगला जो इंसर्ट होगा उसमें by default DCA PGDC आ जाएगा यह DCA PGDC आ जाएगा इसके बाद फिर शुबह में आ जाएगा यह देखेंगे यह आ गया इस प्रकार different different header footer भी आप रख सकते हैं और और even तो यह insert के अंत्रगत जब आप header footer को लेते हैं header ले या footer ले उसी के अंत्रगत उससे संबंदित settings आपको यहाँ पर मिल जाएगी header footer का कितना centimeter जगे आप चाहते हैं 1.25 cm यदि आप कम करना चाहते हैं header के लिए इसी प्रकार footer के लिए भी कम चाहते हैं आप तो वह आप यहाँ पर define कर सकते हैं close header footer को click करेंगे तो इसे close कर देंगे तो इस प्रकार हमने समझा कि इस प्रकार document file में आप header and footer को insert कर सकते हैं header footer के बाद page numbers है page numbers से आप यहाँ पर file में अपने document file में कोई page number ले सकते हैं उसमें भी अलग-अलग style है कि top में आप चाहते हैं तो top में भी फिर alignment उसका set कर सकते हैं यह मिलेगा आपको page number के अंतरगत current position तो current position इसकी जहां पर भी होगी वो बता देगा format page number 123 चाहते हैं ABCD चाहते हैं या Roman चाहते हैं तो यह अलग-अलग पर कखगभी है वह format लागू हो जाएगा जब page number formatting आप लागू करते हैं तो यहां पर start at कहां से start हो जैसे हम अपने देखा होगा कि जब हम book binding करते हैं तो बुक का जो first page है वहां पर numbering नहीं आता है वहां पर चोड़ देगा आ से आएगा या 12345 है तो फिर वहां one page cover भी है लेकिन two से आएगा तो फिर हम चाहते हैं तो यह set कर सकते हैं कि आ से आ या हमने जो भी लिया कर लिया या Roman लिया तो second से यह हम निर्दहट कर सकते हैं तो नम्मर जो alignment set होगा वह second page से होगा देखें फर्स हमने second कर दिया है यह first page by default ही हमने set कर दिया था different इसलिए इसको लिया यह नहीं है तो यह first second number से लिया था था यह थर्ड आया तो आप चाहते हैं जो भी चाहते हैं इस प्रकार का तो यहां पर second चाहते हैं तो first उसमें कर देंगे different कर देंगे यह वह different नहीं किया होता तो यहां पर second यहां था हमने फूटर के इंतर फर्स पर different को चेक लगा दिया था इसलिए उसकी style designing के लिए यहां पर छोड़ रहा है skip कर रहा उसको तो यह इस प्रकार से नंबर आप डाल सकते हैं टेक्स यहां पर format है जब आपको data alignment बनाते कंपनी के ब्रॉजर वगरा बनाते हैं तो अलग-अलग define style के आवशक्ता पढ़ती है कुछ paragraph बीच में लेने के आवशक्ता पढ़ती है दो भागों में डिवाइड करनी के आवशक्ता पढ़ती है तो यह text page है different जिसमें layout designing आपको predefined मिलेगी यह द कर सकते हैं जिसे आप या company या product की जो है की qualities को आप define कर सकते हो तो उसको highlight करने के लिए यहाँ पर उसका color designing style दिया गया है इसमें भी formatting आपको करना है तो आप double click करें यह ऐसे activate नहीं होता है double click करेंगे तो यह activate हो जाएगा फिर आप जो भी color style यहाँ पर लेना चाहते हैं यह कि देखिए background colors का हो गया इसी प्रकार इसका भी design style आप लागू कर सकते हैं वह कोई issue नहीं है उसमें तो हम यहाँ पर अच्छा से कुछ formattings define कर देंगे इस प्रकार से designing आप ले सकते हैं तो यह quick part के अंत्रकत आपको sorry text के अंत्रकत यह आपको मिलेगा और draw text के अंत्रकत जाते हैं आप तो कोई भी text अलग से design आप कर सकते हैं और उनको assign कर सकते हैं चलिए आगे हम देखते हैं अब यह में एक नई file ले लेते हैं आपर इंसेट के अंत्रकत यह हमने देखा था text book के अंत्रकत जिससे text box के नाम से दिया गया 2003 के अंत्रकत लेकिन 7 के अंत्रकत इसको और अच्छे से design करके दिया गया है जिसमें predefined style को मिलेगी और यादे इसे draw करना चाहते हैं तो draw text box दिया गया है जो जैसा आप जहां रखना चाहें वहां इसे रख सकते हैं क्योंक पाइट के अंत्रकत यहां पर फिल्ड वगेर आप define कर सकते हैं की बार हमें फिल्ड डिफाइन करना होता है जैसे excel वगेरा के अंत्रकत हम डिफाइन करते हैं एडवांस के अंत्र जैसे हमने text box वगेरा लेया लेप्ट में अच्छे से आपको सुन में आएगा लेकिन हम यहां पर क्योंक पार्ट में और यह देख लेते हैं डॉक्मेंट प्रॉपर्टी से तो इसमें categories, comments, company inbox, email, fax, phone number इनके कोई content आपको रखना कहीं पर भी तो यह by default आपको मिल जाएगा company phone तो इस paragraph के अंतरगत company का जो भी phone number है वो आप define कर सकते हैं इस प्रकार से और फिर इसकी विशेशता है इसको कहीं पर भी उठा करके आप define कर सकते हैं जहां पर भी आप इसको रखना चाहते हैं और वहां पर आप इसको क्लिक करके और assign कर सकते हैं उसमें कोई issue नहीं है हम जहां चाहते हैं वहां paragraph को हम पाएंगे और company का नाम catalog और यह देखिए move हो गया है तो यह हम कर सकते हैं यह तो प्राइटिक अंतरगत मिलेंगे आपको इसके बाद अगला option आता है word art इंसेट के अंतरगती मिलेगा word art तो word art बहुत ही important है कि वर हमें डिजैनिक इस्टल क्या उश्चता लगती है तो जो भी word art यह different है okay कर दीजिए देखिए वो जो style आपने लिया था वो यहां पर आज चुका है अब यहां पर कुछ चीज़े लिख कर देती जैसे आप इसको करना चाहते हैं कि बार इसे आउशक्ता लगती है कि मूँ नहीं होता है तो हम इसके भी सारे फीचर समझते जब आप word art को इंसर्ट करेंगे तो उससे समझत वर्ड आर्ट बार आ जाएगा जिसके अंत्रगत यहां पर यह सबसे पहला उप्सन इसमें एक सब्सक्राइब करें टेक्स्ज टेक्स को एडिट करना जैसे शुवम अकेडमी में कहीं स्पेलिंग बिस्टेक हो गया है और उसे इडिट करना है यह फिर्स्का है तो फंट को आपको चैंज करना है तो डिफरेंट फंटल ले सकते हैं कि जो भी फरंट लेना चाहते हैं आप इसका कि साइज बढ़ाना फरंटे की तो आप वह भी बढ़ा सकते हैं इडिट में है और इस्पेसिंग में जो फरंट आपने जो प्रेक्टर लिखे हैं लेटर से हैं उनके बीच उनको इस्पेस आपको कम करना जैसे वेली टाइट कर देंगे तो बहुत पास-पास जाएंगे देखिए जबकि इसको लूज करना है तो यह हम लूज कर सकते हैं तो कि डिवाइन करना है Hai ऐसे से उतना यू नहीं है जदि सेयलाच चाहते हैं तो सेमिली चाहते हैं तो सेमिल कर दिए हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं और वर्ड़ बर्डीकल जो उन चाहते हैं तो यह श्ता एंप的 हमारे मौस क्लिक कर रहे हैं जिससे लागू हो रहा है तो इस प्रकार से word art पर semulator और यह सारी चीज़ें आप कर सकते हैं कि alignment भी है तो left right center से किदर से manage करें वो आप कर सकते हैं word art का style यह दिए आपको change करना है तो different different styles हैं जिसे click करने पर यह लागू हो जाएगा यह जो भी style आप लेना चाहते हैं वह अप्ले लीजिए style आप ले लेते हैं style आपको पसंद होती है लेकिन किवा इस्तथी होती है कि में color पसंद नहीं है जो color इस पर define किया गया है तो यहां यह शैप भी है जो color आप चाहते हैं यह देखिए वह color आप इस पर लागू कर सकते हैं multi color आपको इसमें लेना है फिल शैप फिल में जाएं यहां पर multi color option भी मिल जागा यह more fill color जिसके अंतरगा जो भी color लेना चाहते हैं वह आप assign कर दीजिए यह वह color आजाएगा और इसी में यह pattern भी है textual color भी है आप textual लेना चाहते हैं या grant लेना चाहते हैं इसी बात की थे हैं multi colors यह आप define कर सकते हैं और textual लेना है तो इस डिफ्रेंट डिफ्रेंट टेक्च्य है आप ले सकते हैं देखिए word art बहुत अच्छा लग रहा है अलग डीजाइन आ गया है तो वह आप कर सकते हैं कोई picture भी लेना है तो यह बहुत अच्छा पिक्चर को क्लिक करें और जो भी picture आप लेना चाहते हैं जैसे हम यह हमारा picture ले लेते हैं इंसेट करते हैं आप देखेंगे कि जो picture आपने लिया है वह picture उस word art के अंदर आ गया है और लोग इसा चाहते हैं और एफेक्टिव यह थोड़ी गाड़ी यह गहरी picture होगा तो उसको ले लेगा लेकिन अभी समस्यारी कि हम इसे मूग करना चाहिए लेकिन मूग नहीं हो रहा है तो यहां पर देखिएगा यह टेक्ट वार्पिंग है तो यह इन लाइन भी टेक् इसके चाहुत रफ हो जाएगा इसके और में या फिर इसको कड़ी इंफ्रेंट या बिहाइन यदि आपने इंफ्रेंट कर दे तो टेक्स्ट के ऊपर आप इसको कहीं पर भी रख पाएंगे यह देखिए जबकि यह अभी मूमेंट नहीं कर रहा था इसमें ब्ल्वर्श के इसके चीच्ज़ करना है तो यहां से अथिकलिंफ्र डिर्ट पाइंगे कलर भी आउटलाइन का कलर आपको डिफाइन करना है यह देखिया है बदर करना चाहि करना है कर Bureau यह साथ जो भी नदर चाह दे हैं इफेक्ट में जो 3D हमने टेक्स्ट देखा था वो 3D यहां पर भी लागो कर सकते हैं इसमें 3D सेडो भी ले सकते हैं अलग-अलग डिफाइन हैं और उसका कलर भी आप सो कर सकते हैं बेग्राउंड कलर जिसके हम बात करना है यह देखिए जो भी कलर लेंगे इसको बता रहा कि कैसा लागेगा जैबकि टूटाउं 3 में लागो करके रहना पड़ा था वो इसमें कर सकते हैं x4 गया रोटेट कर सकते हैं तो अ कि जहां भी आप पजिशन लेप राइट मेंशेट करना चाथे हैं वFr ख्ते हैं वह आप कर सकते हैं रिड़ी प्हेंट पेट नफटे कर सकते हैं बहुत अच्छा यहां पर लगेगा जब इसको आप शेट करेंगे यह देखिए 3D, अब 3D का भी color आप यहां पर इभन कर पाएंगे, यह 3D color है, इसमें जो भी आप color लेना चाहते हैं, इफेक्टिव ले, थोड़ा यह बस color ही एक main चीज़ होती है, जब जहां जिसा आप color लेंगे, वो उस data text की position निड़ाइच करेगा, उसका layout या effective जो layout जिसम के लिए, उस light का motion भी आप लेना चाहते हैं, जैसे नीचे से light चलाना चाहते हैं, देखिए, नीचे से light चल रहा है, वहीं पर, यदि light को आप define करना चाहते है, light के अंदर मिलेगा, right से, left से, top से, तो उपर से light आता हुआ, अब पता चलेगा, enter से, यह आप dim कर देगें, तो light dim हो जाएग drop cap और अजनी चीजे हैं, signature line बगरा है, जिने हम इसमें insert कर सकते हैं, चलिए उसको भी हम देख लेते हैं, कोई ज्यादा डेटा नहीं है इसमें, लेकिन इसे रोके नहीं हैं, यहाँ पर यह भी हो साई उप्योगी चीजे हैं, जिने हमें जरुवत होती है, और सीखना भी हो जैसे आपने देखा होगा कि हम paper पड़ते हैं, उसमें देरिक भासकर का दव बड़ा लिखते हैं, और कुछ नहीं होता, बस थोड़ा सा effective हर बनाने के लिए उसको ऐसा वो करते हैं, तो हम चाहते हैं कि हम भी इस प्रकार का कोई data assign करें, तो data को text को select करें और फिर आप drop cap मे जाएं, तो data type करके और फिर drop cap को click करें, यह देखिए, इसमें जिसा यह line कर, तीन line तक यह cover कर रहा है later, यह देखिए लेंगे आप, तो यह देखिए, as का, शुबं का, अब अगली line उसके just नीचे आ रही है, तो इस प्रकार से, यह as को design कर सकते हैं, इसका निर्धान भी आप यहाँ पर कर पाएंगे, कि कितने later तक आपको करना है, तो यह option भी है, drop cap, options के अंतरगा जाकर कि आप, 8 line, 2 line, 3 line, 4 line, वो भी आप निधर कर पाएंगे, यह देखिए, line to drop, 3 line आरा, 4 line है, तो वो उतनी line तक वो cover करेगा, character, तो drop के बहुत अच्छा features है, signature line है, आपको कोई data की signature अपना नाम होगा आया, signature इस प्रकार के को data define करना है, तो वो भी आप इसमें define कर पाएंगे, लेकिन इससे अच्छा header footer है, date time के format आप यहाँ पर ले सकते हैं, जो भी format आपको लेना है, और date time को insert करना है, जहां करसर रहेगा, वहाँ पर ले सकते हैं, OLE feature भी है, object linking, bending, जिसे हमने Excel की रूप में देखा था, यहाँ पर अन्य application के अंतरकत यादि आपको कोई काम करना है, यह से हम चाहते हैं कि word के अंतरकत excel के हमें जरुवत है, तो आप excel को यहाँ पर insert कर सकते हैं, हमने इसके पहले वाले वीडियो में आपको बताई भी था, तो इस प्रकार से अन्य application, यानि word में रहते हुए, आप अन्य application का use कर सकते हैं, और यह process है, वो कलाता है OLE, object linking, embedding, तो इसमें दो तरीके से object को आपक्रेट कर सकते हैं, इस application में उसके चवी देख पाते हैं, उसका data देख पाते हैं, यह object creation है, जिसके अंत्रगत डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के object आप create कर सकते हैं, और text format यादे कोई file आपको लेना है, तो उसे भी आप यहाँ पर object group में insert करवाएंगें, जो भी data उसका है, वो उस file के अंत्रगत आ जाएगा, हमारी main जो file है, उसके अंत्रगत इंसर्ट हो जाएगा, इसके बात है, यहाँ पर symbols हैं, यह maths के symbols के format यहाँ पर दे रखे हैं, जो सवाल हैं, उन्हें आप create कर पाएंगे, यह data को create कर पाएंगे, तो यह भी एक अच्छा features हैं, इसके बाद यहाँ पर symbol है, different, different पर करकर के character, symbol, जिसे कहते हैं, more symbol के अंत्रगत जाएंगे, तो यह symbol window आ जाएगी, और जो भी symbol आपको insert करना है, उसके insert कर दीजे, उसका shortcut भ करेंगे, four shortcut उसका बन जाएगा, जैसे control आई हमने लिया, तो हम इससे assign करेंगे, और ऐसा shortcut ना बना, जैसे control आई से, इससे italic होता है, तो आप ऐसा shortcut करने बना, हमने गल्तिस बना दिया है, पर ब्यदी बना देंगे, तो अभी यह insert हो जाएगा, control आई से, उस प्रकार से symbol का यूज भी आप कर सकते हैं, तो साथियों, आज हमने header, footer, word art, word art के सारे style वगरा देखें, साथिसा सिंबोल्स का हमने यूज किया, तो यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, तो like करें, share करें, और हमारे channel को subscribe करना न भूलें, धन्यवाद,